नमस्कार, Satya Khabar देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ अरुण कुमार। आईपीएल के सीजन का शेड्यूल जारी हो चुका है। सीजन का पहला मुकाबला 29 मार्च को वानखेड़े स्टेडियम में मौजूदा चैंपियन मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच खेला जाएगा। आईपीएल 2020 का आगाज साउथ अफ्रीका के खिलाफ भारत की घरेलू वनडे सीरीज खत्म होने के 11 दिन बाद होगा। लीग राउंड 29 मार्च से शुरू होगा और 27 मई तक चलेगा। पिछले साल लीग राउंड 44 दिन तक चले थे, जबकि इस बार ये 50 दिन तक चलने वाले हैं। आईपीएल गवर्निंग काउंसिल के मुताबिक इस साल केवल 6 दिन ही एक दिन में दो मुकाबले खेले जाएंगे और ये सभी मैच रविवार को होंगे। हालांकि इस बार फैंस आईपीएल के साथ साथ ऑल स्टार गेम का भी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जिसकी घोषणा पिछले महीने नई दिल्ली में आईपीएल गवर्निंग काउंसिल की हुई अहम बैठक में बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली ने की थी। ऑल स्टार मैच 25 मार्च को खेला जाएगा, जिसमें MS Dhoni की कप्तानी में Virat Kohli और Rohit Sharma खेलते हुए नजर आ सकते हैं। The telegraph की खबर के अनुसार यह मुकाबला 25 मार्च को मुंबई में खेला जाएगा। आईपीएल के इतिहास में पहली बार एक ऑल स्टार मैच आयोजित किया जाएगा। इसमें सभी आठों फ्रेंचाइजियों के खिलाड़ी शामिल होंगे। ये मैच उत्तर व पूर्वी भारत की चार franchise Kings Eleven Punjab, Delhi Capitals, Rajasthan Royals और कोलकाता नाइट राइडर्स व दक्षिण और पश्चिम भारत की franchise Chennai Super Kings, Royal Challengers Bangalore, Sunrisers Hyderabad और मुंबई इंडियंस के खिलाड़ियों के बीच होगा। खबर के अनुसार ऑल स्टार मैच की तारीख और जगह के फैसले पर मोहर लगना अभी बाकी है। हालांकि पिछले दिनों आई खबर के अनुसार आईपीएल शुरू होने से पहले ऑल स्टार मैच को लेकर फ्रेंचाइजी सहमत नहीं थी, क्योंकि उन्हें अपने बड़े और अहम खिलाड़ियों के चोटिल होने का डर बना हुआ था। फिलहाल इस ऑल स्टार मैच का सभी दर्शकों को बेसब्री से इंतजार है। अगर ये वीडियो आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिएगा और ये वीडियो अगर आपने यूट्यूब पर देखा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।
Satya Khabar, सत्य, सटीक, बेबाक।